नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। दोस्तों, इस वीडियो में हम सोयाबीन की नई उन्नत और बहुत ही सक्सेसफुल किस्म जे एस इक्कीस बहत्तर के बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे, क्योंकि सोयाबीन का सीजन आने वाला है और किसान नई नई किस्मों का चयन करने के लिए सर्च कर रहे हैं। तो दोस्तों, ऐसे में इक्कीस बहत्तर के बारे में जान लेना आपके लिए बहुत जरूरी है, अगर आप इक्कीस बहत्तर आपने अभी तक नहीं लगाई है तो, क्योंकि लास्ट ईयर जब हमने हमारी फील्ड से वीडियो बनाया था तब भी दोस्तों कहा था कि ये variety हमको भविष्य की variety लगती है। और दोस्तों अभी की स्थिति ये है कि हर किसान के मुंह से इक्कीस बहत्तर का नाम तो सुनने को मिल ही रहा है। दोस्तों ऐसा क्या है इस variety में, डिटेल में आपको इस वीडियो को देखने के बाद में पता चल जाएगा। जवाहरलाल नेहरू कृषि विश्वविद्यालय जबलपुर द्वारा तैंतीस सक्सेसफुल ट्रायल्स के बाद में ऑफिशियली इसको रिलीज की गई है। दो हज़ार बाईस की नोटिफिकेशन वाली variety है ये, मतलब नवीनतम किस्म है दोस्तों। और पौधे की height की अगर बात करें तो ये दो फीट के आसपास रहती है, ब्रांचिंग अच्छी रहती है इसकी, सफेद फूल आते हैं और फूल की अवस्था बयालीसवें दिन से स्टार्ट होती है। प्रैक्टिकली हमारी फील्ड पर चौवालीसवें दिन हमको पहला फूल दिखाई दिया था, मतलब फ्लावरिंग स्टार्ट हुई थी। और इस variety के सौ दानों के वजन की अगर बात करें तो तेरह ग्राम के आसपास आता है, मतलब मध्यम आकार के दाने इसके रहते हैं। बीस से इक्कीस परसेंट इसमें तेल की मात्रा है। फलियां दो और तीन दाने की होती हैं, जिसमें तीन दाने की फलियां ज्यादा हैं। फलियां रुएदार होती हैं। दोस्तों इस variety को सेंट्रल इंडिया के लिए बनाया गया है, मतलब मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, महाराष्ट्र और उत्तर प्रदेश का बुंदेलखंड रीजन, इन रीजन्स के किसान इस variety को बुआई के लिए सिलेक्ट कर सकते हैं। प्रोडक्शन की अगर बात करें तो बीस से इक्कीस क्विंटल प्रति हेक्टेयर का प्रोडक्शन अनुसंधान केंद्र द्वारा बताया जा रहा है। हमने प्रैक्टिकली इतना सूखा पड़ने के बावजूद साढ़े सात क्विंटल प्रति एकड़ का प्रोडक्शन इससे लिया है। और हमें लगता है दोस्तों कि दस, ग्यारह, बारह क्विंटल प्रति एकड़ तक का प्रोडक्शन इससे लिया जा सकता है। इतना पोटेंशियल इस variety में है, ये हमारे निजी अनुभव है। दोस्तों इस variety में शेटरिंग वाली प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं आती है, फलियां चटकने वाली प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं आती है। हार्वेस्टर से आसानी से ये कटिंग की जा सकती है। जैसे पुरानी वैरायटीज जो हैं जिनमें फलियां पकने के बाद में चटकना स्टार्ट हो जाती है, नुकसान होता है। ये प्रॉब्लम इस variety में बिल्कुल भी नहीं है। लास्ट ईयर हमारी फील्ड पर न तो इसमें येलो मोजेक वायरस आया, न ही इसमें रिंग कटर का कोई अटैक देखा, न एंथ्रेक्नोस वाली प्रॉब्लम आई, न आरएबी वाली इसमें प्रॉब्लम आई। ये सारी बीमारियों के प्रति रेजिस्टेंट variety है ये। इसके बाद में इसकी डिस्टेंसिंग की बात करें तो बुआई रो से रो दूरी हमने 12 इंच पर की थी, 35 किलो प्रति एकड़ की सीड रेट रखी थी, जो कि हमें लगता है कि 14 से 16 inch row to row distance पर ये variety की बुआई की जानी चाहिए और 30 किलो प्रति एकड़ सीड रेट रखकर बुआई की जानी चाहिए। लास्ट ईयर जो हमने बुआई की थी उसके हिसाब से ये हमारे प्रैक्टिकल अनुभव हैं। इस variety की बुआई जहां पर जल भराव रहता है वहां पर नहीं की जानी चाहिए। बहुत ज़्यादा जल भराव की स्थिति में ये variety जो हो सकता है इसकी ग्रोथ कम रहे। अवधि की अगर बात करें तो प्रैक्टिकली संतानवे दिन में हमारी फील्ड से इसकी कटिंग हुई थी। पिछली बार सूखे की स्थिति थी, इसके बावजूद ये संतानवे दिन में इसकी कटिंग हुई थी, मतलब संतानवे दिन से कम अवधि में तो ये नहीं आएगी। संतानवे दिन से 100 दिन तक की variety इसको माना जा सकता है। तो दोस्तों अगर आप मुझसे पूछें कि अंठानवे दिन की बेस्ट variety कौन सी है तो सबसे पहला नाम जे एस इक्कीस बहत्तर का ही लूँगा मैं दोस्तों, क्योंकि पर्सनली मैंने लास्ट ईयर इसकी सोइंग की थी और इस बार भी मैं इस variety को बुआई के लिए सिलेक्ट कर रहा हूँ। आप कौन-कौन सी variety लगा रहे हैं ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Is video में दी गई जानकारी आपको कैसी लगी ये कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो लाइक और शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। धन्यवाद।